रेडियो डान के यूट्यूब चैनल को सस्क्राइब कीजिए और बाफ़िटे लेडिस वीडियो से अपडेट वहने के लिए स्टेए टिन मैं हूँ किलन बेदी हमेशा सुनो रेडियो डान आज ही अपने मुबाइल फोन पर आप स्टोर या फिर प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए रेडियो डार का ओफिशिल आप या फिर लॉग अप कीजिए www.radiodon.com सुनते रहिए रेडियो डार अफ लाइट ओफ लाइट कभी महक की तरा हम घुलों से उड़ते हैं कभी धुए की तरा हम परवतों से उड़ते हैं ये पैचियां हमें उड़ने से खाक रोकेंगी कि हम परों से नहीं हुसलों से उड़ते हैं जी हाँ दोस्तों आप भी जुड़ जाएए हमरे साथ अपने खौबों की उड़ान लिए अपनी कल्पनाओं की उड़ान लिए अपनी खाहिशात की उड़ान लिए लॉग ऑन कीजिए www.radio.com और चलिए हमारे साथ एक कवीन खत्म होने वाले सफ़र पर जिसका नाम है रेडियो उड़ान दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप संदे रेडियो उड़ान और इस वक्त मैं हूँ मिनत सिंधी आपके साथ शो है टेक्सिती का जी हाँ बिल्कुल नौ बच चुके हैं और मैं बिल्कुल टेक्सिती का शो लेकर आपके सामने हाजिर हूँ और जैसा कि आप जानते ही हो कि टेक्सिती में चल रहा है Microsoft Office 2007 Microsoft Office 2007 की हम बात कर रहे हैं टेक्सिती में पिछले हफ्ते हमने बहुत बेसिक बात की बहुत बेसिक कीबोर्ट कमार्स हमने बताया थे आपको जो कि नॉर्मली सबको पता होते हैं बड़ फिभी बहुत से ऐसे न्यू लिसनर्स हैं जिने नहीं पता थे और वाके में उन्हें बहुत अच्छा लगा शो और कुछ कंप्लेंस भी थी जो कि हमने सुनी और हम कुशिश करेंगे कि उसको सौट आट करें जास से एक्चली यह होता टुर्मली सभागा एक 장enter कंडल सी नहीं बोलेगा लेकिन कौपीड करगर बोलेगा तो जिसे हमें एड़ जाता है कि यह कॉपी हो गया बेशक बहुको धर Quest । कॉन कि मैं क्या कमांद या कि यूज कर रहे हूं १शित को मैं कि कॉपी का इनक भी करने कि है तो मेने खंडी CTRL ce kya तब ही कॉपी हुआ तो है यह कुछ ठोड़े से डाउट थे कि ऐसे दो कर 17 है इन पने नोंरom का जो जाने मीडिये में तो बिल्कुल कॉपी हो जाता है तो पता नहीं लगता बिल्क्व एन विड्यम में कि इतनी मेजर बात नहीं कि सबी को बता है कि एंवीडे में कट कॉपी-पेस्ट की जो कमांड है कि अपता नहीं है लेकिन इस बाइब डिपॉल्ट हमें पता लग जाता है कि यह को गया करके और हम अराम से इसको बेज़कि किसी और डुक्रिमें में पेच कर सकते हैं बेल शुरुआत करते हैं आज की शो की जैसे कि मैंने बताई कि अगले हथे उन्हें बहुत बेसिक कमांज बतायते हैं आज की शो में हम शुरुआत करते हैं लेटर राइटिंग से तो देखते हैं नीतु जी किताब बढ़ते हैं और देखते हैं कि आज वो कौन सा लेटर रा रखना पड़ता है उसके लिए कौन कौन सी कमांड होती है और उसके लिए हमें किस किस तरह से हम अलाइनमेंट कर सकते हैं किस तरह से हम डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट में हम लेटर आइटिंग कर सकते हैं और किन-किन बातों का हम ध्यान रख सकते हैं और उसके लिए हम हमें पैरग्राफ चेंज करने की भी जरुत पड़ती है और हमें उसका मार्जन पेज मार्जन कैसा होना चाहिए और MS Word में हमें स्टार्टिंग से कैसे लिखना है और इस तरह से हमें यह चीजें हम लेटर आइटिंग में सीखेंगे तो MS Word में हम जब हम MS Word open करते हैं तो हमें डॉकुमेंट रिपोर्ट इस तरह की चीजें बनानी की ज़रुत पड़ती है तो साथ में कभी-कभी लेटर अगर बनाना हो हमें लेटर आइटिंग करनी हो तो किस तरह से कर सकते हैं तो लेटर दो तरह के होते हैं फॉर्मल लेटर और इंफॉर्मेंट लेटर तो हम फॉर्मल लेटर बनाना सीखते हैं हमें कैसे लिखना है और किस तरह से उस पर नैविगेट करना है तो एक मैंने एक लेटर ओपन किया हुआ है आप उससे सुनके देख सकते हो और सुनके आप देखके समझ सकते हैं जैसे हम टॉप अपड़ फाइल जा रहे हैं कंट्रोल प्लस होम अब यह तो एक लेटर के लिए हमें सबसे पहले जिसको मैं लेटर लिखना है उसके बारे में दॉपर लिखा है मैंने यह एक दूसरे तरह का फॉर्मेट है लेटर का ठीक है तो मैं दो तीन तरह के आपको ले इस तरह से pro description रिखा थो यह हमनze लेफ्ट अलाइनमेंघ में लिखा है लेफ्ट आलाइनमेंट में पहले हम कैसे लिखेंगे पहले मैं लिखना बता तो कैसे हमी पार के बाद हम इसे दो प्रिसनिपल के कहले दो ऊसके लाइरर नाम यहां रही हूं और92on और इस तरह से address लिख सकते हैं, इसके बाद डाउनेरो करके, इसके बाद date लिखी हुई है, इसके बाद हम respected sir and ma'am, इसके बीच में हम अगर enter करना चाहें तो address के बाद enter कर सकते हैं, और इसके बाद हम respected sir लिख सकते हैं, ये भी हमें left में ही लिखना होगा, और इसका basically जो size होता है font size 11 point होता है और by default 11 होता है अगर हमें change करना हो तो उसके लिए मैं command आपको थोड़ी देर में बताऊंगे तो subject जो है हमारी वो leave application है तो यह हमने down arrow करके यहां पर लिख दिया है और उसके बाद हम जब subject के बाद हम लिखेंगे leave application तो बहां पर बीच में एक colon का sign देना है और last में comma लगाना है और उसके बाद enter करना है एंटर करने से new line change हो जाती है तो इस तरह से आप लोगों सुन रहे हैं कि उसमें leave application का content लिखा हुआ है यहां पर उसने request किये student ने तो वहां पर उसने paragraph change करना है इसके लिए हमें paragraph change करना है एक paragraph में content लिखेंगे दूसरे paragraph में request करेंगे तो हमें paragraph change करना होगा तो जब हम जहां पर हमें paragraph change करना है वहां पर तीन बार अगर हम है three time tap कर प्रेस कर देंगे tap button तीन बार tap button प्रेस करने के बाद फिर हम paragraph change कर सकते हैं उसके बाद हमने जो हमने request में उनको लिखना है हम लिख देंगे और उसके बाद यूर्स sincerely और उसके बाद अपना नाम आप लोगों ने सुना लैटर इस तरह से लिखा जाता है उसके बाद हम alignments के ऊपर बात कर लेते हैं और font के ऊपर बात कर लेते हैं alignments जैसे इसमें कुछ खास alignments और इस चीज़ों का यूज में नहीं होता है अगर हमें करना है तो हम subject जहां पर लिखा था वहां पर हम control plus you press करेंगे वहां पर एक underline आजाएगी और इसके साथ में जैसे subject लिखा था तो मैं वहां पर आ गई हूँ और यहां पर मैं select करूंगी control plus right arrow उससे हमारा next word select हो जाएगा अगर हमें one line select करनी है तो shift plus down arrow one line means next line अगर हम उपर हैं और हम down arrow down arrow करेंगे तो हमारी next while line को read करेगा तो next while line को read करने के लिए हमें shift plus down arrow करेंगे तो इस तरह से वह one line select हो जाती है तो अभी मैं जिससे मैंने बताए subject को मुझे select करना और मुझे underline करना है तो हम कैसे करेंगे मैं subject को select करके आपको सुनाती हूं subject selected तो मैंने control plus right arrow किया और उसने बोला selected अब मुझे यहां पर control plus you करना है underline on बताया control plus you करने से underline on हो चुकिए अगर हमें off करना है तो इसी से हम control plus you करके off भी कर सकते हैं लेकिन हम नहीं कर रहे हैं इसके बाद insert plus f एक सबसे best command है जिससे कि हम यह formatting check कर सकते है font check कर सकते हैं और जैसे हमें क्या क्या alignments किये हैं किस चीज को हमने left line किया है किसी को right line में किया है जिसको हमने left alignment किया है और right alignments किया है उसे हम insert plus f से check कर सकते हैं तो उसने insert plus F किया मैंने तो वहाँ पे उसने उस alignments को read करके हमें बताया और इसके साथ अगर हमें menu के अंदर से जाना है तो वहाँ पे हम menu के अंदर से भी इसे ढूड सकते हैं control shift P यह भी इसकी कमांड है font चेंज करने की और control plus D यह भी एक font dialogue box है जिससे हम different different alignments, different size, different color कुछ भी change कर सकते हैं इसके बाद हम देखेंगे एक और हम दूसरे तरह का एक और letter देखेंगे उसके बाद हम profiles बनाना सीखेंगे हम किस तरह से bio data बना सकते हैं, किस तरह से resume बनते हैं तो उसका format कैसा होता है, वो चीज़ हम देखेंगे द्रिश्टी दिव्यांग जन के सपनों को देता पंक मजबूत होकर वो बढ़ें आगे यही प्रयास करते हैं शिक्षा और व्यवसाइक प्रशिक्षण से खोलते हैं रोजगार के नितन एद्वार आत्म निर्भर बने ये और गर्व करे देश समाज और परिवार दिव्यांग जन सशक्ति करण विभाग सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्राले भारत सरकार के अंतरगत द्रिश्टी दिव्यांग का संबल राश्ट्रे दिव्यांग जन सशक्ति करण संस्थान 116 राजपुर रोड देहरादू बीड़ देहरादू हलो हलो विट्टू हां यार तू आया नहीं मैंने कल बताया था कि इंट्रूवे कर जाना मेरी ट्रेन निकल जाएगी कहा है तू हां यार बस आ गया पांच मिनिट में आ रहा हूं मैं बस तर पास हलो हां यार बिट्टू पांच मिनिट रहेगे मेरी ट्रेन निकल जाएगी कहा है तू बस यार बाहर ही हूं आ रहा हूं तू बस वेट कर आ गया मैं अब नहीं आओ निकल जाएगी कहा है काश कि आपने सही समय पर केन का इस्तमाल सीख लिया होता तो आज हालात ऐसे नहोते इसलिए दोस्तों कीजिए कें से दोस्ती क्योंके नोगे नोगें दोस्तों ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप से रहे रिडू रान अफ लाइट अफ लाइप तो परिसक मेहू मेरा सिंग आपके साथ, आप मेरे साथ हैं टेक्सिती शो में, हम बाते कर रहे हैं लेटर राइटिंग की, लेटर राइटिंग में अभी अभी आपने देखा कि नितु जी ने बताया कि प्रिंसिपल को लिव लेटर कैसे लिखते हैं, उसका क्या फॉर्मेट तो आपने देखा दोस्तों की प्रिंसिपल को लिव लेटर लिखा जा रहा था, जो नितु जी ने बताया है, मझे उमिद है कि आपको पसंद आया होगा, आपको समझ भी आया होगा, बहुत सिंपल होता है लिव लेटर लिखना, इस फॉर्मल लेटर जैसे की नितु जी न को भी लिख सकते हैं हमारे लेटर को, किसी को भी फ्रेंड्स को, या कोई भी ऐसा लेटर जो प्रोफेशनल ना हो, किसी बिजन से या किसी जॉब से लेटर ना हो, सिर्फ ऐसे ही हम एंटेटें के लिए या अपनी खेरत बताने के लिए या पूछने के लिए किसी को कोई ल आज कल देखा जाए तो कमांड जो है अलाइमेंट जो है वो ज्यादा नहीं उस करते जैसे नितुजी कहते हैं लेकिन फिर भी बहुत से ऐसे आफिसे से जहां पर कमांड यूज किया जाता है जहां पर अलाइमेंस काम करते हैं आज कल वैसे भी लेफ्ट अलाइमेंस ही जाद लेटर बेस्ट हो जाएगा वो नहीं वैलिड रहेगा बिल्कुल कॉमा फुलिशॉप नाम और क्याप्टर लेटर एच और एवरिटिंग बिल्कुल फॉर्मल चीए डेट किस कॉलम में आएगी मंदब कौन से साइड में आएगी टू के बाद कितना स्पेस आएगा इच और सब्जेट कहां पर होगा सब चीज वहां पर फॉर्मल होती है तो खेर मैं आफिस का लेटर आपको नहीं बता सकते कि यह ऑफिचल है अब मैं आपको बताते हूं एक इनफॉर्मल लेटर क्या होता है जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि इनफॉर्मल लेटर होता है व कोई relation ना हो, personal बात हो, कुछ भी entertainment के लिए, किस भी चीज के लिए, जो letter लिखे जाते हैं, वो informal letters होते हैं, तो informal letters में, जैसे कि हम जानते हैं कि envelope पे address होता है, लेकिन जब हम letter लिखते हैं, तो letter में top right पे हमारा address है, यनि कि अगर मैं किसी को भेज रही हूँ, तो मेरा address top right में होगा, और मझे जिसको भेजना है, उनका address left में होगा, क्योंकि informal letters में यह होता है, कि यह होता है कि अगर मैं किसी को health के बारे में पूछूँ, तो में भी वो मझे reply करे, तो इसलिए दोनों ही address उसमें होते हैं, तो top right में मेरा अपना address होगा, मेरा यानि कि जो letter भेजना है उनका, और top left में to the, जो भी आपको, जिसको भी भेजना है, उनका नाम address होगा, informal letters में city के बाद, एक enter करके, पहाँ पर date लिखी जाती है, याद आगिएगा, informal letters में city के बाद date लिखी जाती है, बट मैं आपको बता देती हूँ, यह सब कुछ city और countries पर depend करता है, यह नहीं है कि जो मैंने आपको बता दिया, तो वही सही है या वही गलत है, ऐसा नहीं है, हर country, हर state का अलग format होता है, तो बिलकल confuse मत होईएगा, मैं आपको बता दू कि date जो होती है, वो informal letters में भी right में ही आएगी, लेकिन जैसे कि मैंने आपको बता है कि right में अपना address एक लाइन एंटर करके बहाँ पर हमें date देनी होती है, याद आखेगा, informal letters में भी date राइट में ही आएगी, लेकिन हमारे address के नीचे, यानि कि जो letter भेज रहा है, उसके address के नीचे date लिखनी होती है, और क्यूंकि यह informal letter है, यानि कि formal letter नहीं है, तो इसमें subject इतना mandatory ही नहीं क वगर है, तो personal letter है, इसलिए कोई ज़रूरी नहीं कि आप इसमें subject लिखें, लेकिन letter का जो पहला body होगा, उसमें straightforwardly, the reason हमें लिखना होगा, तो body के first paragraph में ही हमें mention करना होगा, कि हमने किस purpose के लिए ये letter लिखा है, और second paragraph में हम उसको explain कर सकते हैं, और एक final paragraph भी हम बना सकते है जिसमें हम एक conclusion बता सकते हैं, पूरे whole letter को मिला कर, और जैसे कि आप जानते हैं, कि ये बिल्कुल informal letter है, तो इसमें हमें कोई formalities दिखाने की ज़रूत नहीं है, अगर हम उस person को जानते हैं, इसको हम letter लिख रहे हैं, for example के लिए, अगर मैं letter लिख रही हूँ, मेरी किसी friend को, उसका नाम है, पूजा, चलिए हम पूजा को ले लेते हैं, तो अगर मैं पूजा को letter लिख रही हूँ, तो मैं just, अगर मैं उसको जानती हूँ, तो मैं बिल्कुल लिख सकते हूँ कि, हाई पूजा और डियर पूजा, डियर पूजा, ज्यादा अच्छा लगता है, तो letters मे मोज़े हम यह लिखते हैं, dear, dearest वगर है, तो यह formal letter नहीं है, तो हम बिल्कुल इसमें कुछ भी लिख सकते हैं, hi Pooja, how are you, या फिर dear Pooja, hope you are fine out there, क्योंकि यह business letter नहीं है, बहुत simple sentence से हमें इसकी शुरुआत करनी चाहिए, hope you are doing well, हम नहीं सकते हैं, I hope your husband and kids are doing well, तो इस तर letter की शुरुआत करनी होती है, और जो ending है इसकी, वो भी बिल्कुल फॉर्मल नहीं होने चाहिए, तो ending में हम लिख सकते हैं, जैसे की, I am looking forward to seeing you, I can't wait to see you soon, I can't wait to hear from you, see you soon, तो इस तरीक से, if you send my love to, I hope you are doing well, give my regards to, blah, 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 तो इस तरीके से, बहुत formal तरीके से, हमें letter की ending करनी होती है, और signature की जब हम बात कहते हैं, तो वहाँ हमें full freedom होती है, वहाँ पर हम कुछ भी लिख सकते हैं, क्योंकि यह formal letter नहीं है, मैं आपको बार बार बुल रही हूं, तो यहाँ पर हम कुछ भी लिख सकते हैं, your best, your love, whatever बार जो भी आपको लगता है, वह आप लिख सकते हैं, कोई opposition नहीं यहाँ पर, कि आपको यहीं लिखना पड़ेगा, lots of love, तो इस तरीके से, आप कुछ भी, कुछ भी लिख सकते हैं, चलिए मैं आपको एक पूरा letter बदाती हूं, informal alignment के साथ में, और hope कि आपको शाय समझ चलिए, शुरुआत करते हैं, letter की ह, period, space, n, o, no, f, 1, 9, f, 19, enter, h, no, f, 19, n, blank, 9, blank, comma, enter, k, a, r, o, l, b, a, a, b, k, k, log, comma, enter, d, e, l, h, i, Delhi, period, enter, new Delhi, 7, comma, space, d, e, c, e, m, b, e, r, December, 1 0 2017 07 December 2017 0 2 с P A R U L J A I N J 2 3 3 la 1 6 M Y MY D-E-A-R, dear, P-A-R-U-L, परल, comma, enter. My dear Peril, blank, I am not sure if you have found out yet or not but I have a confession and apology to make. I'm so embarrassed to admit it but I must inform you because it is killing me inside. Tab 1.51 inches, I swear I, when that happened I panicked because you love all your dresses. Tab 1.5, blank, I'll buy you a new dresser you can choose a punishment for me. Once again, I'm really very sorry for my clumsiness. Tab 1, page 1, page 2, hoping to hear from you very soon. Blank, yours affectionately. M-I-N-A-L, Minel, enter, Minel, home, T. Selected, from, comma, Minel, sing, VH, period, no F-19, comma, Carole, bog, comma, new D-E-A-R. 11 point, black on white, LATO, highlighted, normal web style, line spacing, single paragraph formatting, mixed alignment, outline level, body text. Aligned right. 11 point, black on white, LATO, highlighted, normal web style, line spacing, single paragraph formatting, aligned right, outline level, body text. Home. Selected, selected, Peril Jane. Selected, house, no period, 3380. Selected, SHJ Street, selected. Selected, 11 point, black on white, LATO, highlighted, normal web style, line spacing, single paragraph formatting, aligned left, outline level, body text. Blank, my dear Peril. Selected, my dear Peril, comma, 11 point, black on white, LATO, highlighted, normal web style, line spacing, single paragraph formatting, aligned left, outline level, body text. Blank, I am not sure, selected, I am not selected, Rastu, selected, blank, selected, you unselected, you add a maroon frock with floral, unselected, blank. 11 point, black on white, LATO, highlighted, normal web style, line spacing, single paragraph formatting, first line indented by 0.5 inches, justified, outline level, body text. Align left, aligned left, hoping to hear from, selected, hoping to hear from, selected, hoping to hear from you very soon, comma, vertical tab, vertical tab. Centered. 11 point, black on white, LATO, highlighted, normal web style, line spacing, single paragraph formatting, first line indented by 0.5 inches, centered, outline level, body text. Listed, and, yours a, selected, yours a, selected, minor, aligned right, blank, yours affectionately, selected, yours affectionately, comma, 11 point, black on white, LATO, highlighted, normal web style, line spacing, single paragraph formatting, First line indented by 0.5 inches, aligned right, outline level, body text. दोस्तों, तो आपने देखा कि ये एक था informal letter, Apologized letter था इसमें, जो कि मेरे से किसी की dress खराब हो गेती थी थी, उसके लिए मैं उससे confess कर रहे थी. तो आपने देखा कि मैंने अपने letter को right alignments दिया, left, center, justify, सब कुछ मैंने करके आपको बताया. ये ज़रूर नहीं है कि हम इसी format में लिखे हैं, क्योंकि ये informal letter है, इसको हम normal भी लिख सकते हैं. बट मैं आपको बता दूँ कि इसका look जो आएगा, वो ऐसे आएगा, कि suppose करिए कि एक box type paper है में पास, ये एक rectangle paper है में पास, उस paper के right side में, right hand की तरफ, उपर corner में मेरा address होगा, और left side के corner में, जिसको मैंने letter भेजा है, उसका address होगा, ये वो format है, जो मैंने अभी आपको Jaws के जरी बताया, मैं उसके बारे में आपको बता रहे हूँ, ठीक है, उसके बाद जो था, dear parol मैंने लिखा, तो parol जो है, वो मैंने left alignment में ही लिखा है, तो जो address है, मतलब जो मैंने उसका address लिखा है, उसके नीचे एक line छोड़ कर, dear parol मैंने लिखा है, और उसके बाद जो letter का body है, वो मैंने तीन paragraph में लिखा है, जो कि आपने सुना होगा, और वो तीनों भी paragraph मैंने left alignment में लिखा, अगर हम चाहें तो इसे center में भी कर सकते थे, इसके बाद, hoping to see you soon, something कुछ, मैंने इसके line लिखी, और वो मैंने centered कर दी, यह centered करना ज़रूरी नहीं था, लेकिन just for showing to you, में लिखनी थी, जो भी line मैंने लिखी, उसको मैंने right alignment दे दिया, तो यह सारे alignments थे, underline हम इसे दे सकते हैं, जो कि नितुजी ने आपको बताया, इसके पहले letter में, तो इस तरीके से यह alignments होते हैं, और यह normal, informal and formal letter हमने आपको बताया, लेकिन बहुत कुछ है word में अभी, ऐ ऐसे हम समझाएंगे तो शायद सम्न्द में मुश्किल होगा, आप हमाई सास आती या तो practical में करते रहिए, या फिर आप ऐसे ही एक formal और एक informal letter लिखके हमें mail करिए, ताकि हमें बता लगएगा कि आप practice कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, मेरी mail id है, meenalsinghi at gmail.com, m inalsinghvi at gmail. यहाँ पर आप मझे mail कर सकते हैं, बाकी जादा दान करें के लिए आप सुनते रहे रेडियो डान अफ राइट ओफ लाइफ, हमारी website है www.radiodon.com, वहाँ पर भी आप विजिट करके feedback हमें दे सकते हैं, Facebook और WhatsApp के जरे भी आप हम से contact कर सकते हैं, चलिए अब मिलते हैं छोड़ चलो यार, कोई मुवी सुनते हैं मुवी का क्या सुनना यार, चलो कई गूमने चलते हैं ना हाँ, वैसे भी आजकर मुवीज में इतनी जादा विजिलाइजिशन होते हैं कि हम ब्लाइन लोगों को कहां कुछ समझ में आता है तो अब चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि विजिल इंपैट की लाइफ को और भी एंटर्टेनिक बनाने के लिए सक्षम ला रहा है फुली एकसेसिबल आडियो डिस्क्राइब मुवी क्या होती हैं? अडियो डिस्क्राइब मुवी इस पेशली विजिल इंपैट परसंस के लिए तयार की जाती हैं मुवी के जिस पार्ट में विजुलाइजेशन होती है या फिर डायलोग्स नहीं होते उस पार्ट को डिस्क्राइब किया जाती है गीता बभीता के पास आई और उसके गले लग वे दोनोंने महवीर की ओड देखा वाओ फिर तो मज आ जाएगा इन मुवीज को आप संग सकते हैं हर शनी बार शाम छे बजे से और पुना प्रसारन हर अभी बार दुपेहर एक बजे से सिर्ट रेडियो उरान बार वेडियो उरान इस अन ओली एडियो स्टेशन विछ प्रवाइट प्रवाइशन जो प्रवाइशन लिए कर दो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है जो एसे कमांड्स हैं कि मुझे लगता है कि बहुत कॉमन है जो कि हमें आने चाहिए कभी कभी ऐसा होता है कि हम कफी सारा कंटेंट लिए और पूरा कंटेंट में हम एक वर्ड को गलत लिख देते हैं हर जगे हैं या फिर हमें यार नहीं कि हमने कि है हम गलत दिखता और कहां और सही लिखा ठीक है तो यहां पर क्या होता है अब जब बहुत बड़ी बुक अगर हम लिखते हैं कोई 50-60 पेपर अगर हमने लिख लिए तो उन में उतनी पूरी बुक में से एक एक वर्ड उसे ढूंड के लिखना बहुत मिश्किल हो जाएगा बन बैपर लेकिन मैं आपको ब लिखना था मुझे लेकिन आपने वहां पर नाम निद्या नीलम अब हर जागे तो इसके लिए भी कमांड होते हैं तो मैं सोच चुछे चुछे कमांड से उसके बारे में हम एक बार डिसक्रस कर लेते हैं तो ताकि आपको इजली पता लग जाए कि हम यह भी वर्ड में कर स बहुत कुछ है और इतना सब कुछ बता पाना बहुत मिश्किल है लेकिन फिर भी जो बेसिक चीजे हैं वो मुझे रखता कि मैं आपको बता जिती हूँ पहले मैं आपको उसी लेटर को खोद दी है एक बार और उस लेटर के जरीए मैं आपको वजाते हूँ कि कोई वर्ड अगर मुझे धूड़ना है तो वो मैं कैसे उसमें धूड़नूगी फर एक्जम्पल लिए कभी कभी क्या होता है कि बहुत सारे एक ही डॉक फाइल में बहुत सारे लेटर रखे होते हैं तो अब अगर मुझे कोई पर्टिकुलर लेटर चीए होगा तो मैं उसे कैसे सुनने के लिए जो कमांड है उस कमांड के बारे में हम बात करते हैं ठीक है तो चलिए एक डॉकमेंट में उपन करती हूँ उसकी जरी आपको बताती हूँ कि हम वर्ड फाइन कैसे करते हैं वर्ड को रिप्रेस कैसे करते हैं और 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 जो जो कमांड इसमें जयाद आते र रटन। और्योप्ट्रण कि अधक जीडेगू कि अध श्रूम्न य।फट्रापّ गिसपबस प्रशी कर स स्कते कर अ ज। held Top Radio Uden, blank, tune in to countless, blank, Uden, is Hindi, community radio, help of their programs, an initiative, vision impairment, help of their programs, an initiative concept, of, help, top radio Uden, control F, find and replace dialogue, find page, find what, edit combo, Uden, to set the value, use the arrow keys or type the value, N, H, E, L, P, help tab, find what, find what, more button, to tab, find what, find what, more button, tab, find a button, to active tab, find next button, to activate space, escape, proposal for Radio Uden.Docs, Microsoft Word, print, edit, vision impairment, help of their programs, an initiative conceptualized, produced and broadcast by persons with. तो आपने देखा कि जब मैंने help word को find किया, और जब उस पर enter करके escape किया, तो मेरा cursor टॉप से हटकर help early line पर आ गया था, तो बहुत इजी है, मैं आपको एक बार theoretically बता जेती हूँ, सबसे पहले आपको control F करना है, जो कि final replace dialogue boss खोल देगा, उसके बाद आपको word type करना है, जो कि आपको ढूरना है, जो कि उस letter में या उस dog file में आपको ढूरना है, उस word को आपको type करना है, और उसके बाद में आपको four time tap करना है, जब तक कि आपको find button नहीं मिल जाता, वहाँ प type करके find next button पर आपको space bar करना है, और उसके बाद आपको escape करना है, जब आप escape कर दोगे, तो आपका गरसर उस word पर आजाएगा, जो आपने find किया था, तो उमीद है कि आपको find dialogue boss जो था, वो समझ आएगा, कैसे हम एक word को ढूरनते हैं, प्रियावरन का भी हम रखते हैं, पशु स्वास्त से किसान हुए खुश्छाल, आयूर वेट को है परियावरन का भी खयाल, पर मौर इंफरमेशन, कॉंटक आप टोल फ्री नंबर 1-800-12-33-734 चलिए, अब हम एक बार रीप्लेस करना देखते हैं, कि रीप्लेस करने के लिए हमें क्या करना होगा और हुआ करना है। month to set the value, use the arrow keys or type the value H R A D I O radio app replace with edit combo to set the value, use the arrow keys or type the value Alt I T U N E tune I N in app replace with replace with more button to add app replace button to activate, press space bar Alt R find next button to activate, press space bar Alt F space tab search down search down cancel button tab replace tab the switch tab find what edit combo tab replace with edit combo tune in the tab replace with replace with tab search down search down replace button to act a tab search down search down replace all button space Microsoft Office Word Dialog Word has reached the end of the document 37 replacements were made do you want to continue searching at the beginning? yes button to activate, press space bar Alt plus Y space Microsoft Office Word Dialog Word has completed its search of the document and has made 37 replacements ok button to active space find and replace dialogue replace page find what? edit combo radio to set escape proposal for radio you can do you with the köy Microsoft Word print edit top tune in you tune in to tune in the internet community tune in station countless visually impaired blank audience is indeed for taking community tune in based in India takes thousand the help of their program vision impairment it has the dis blank one three two zero five characters selected for Control H find and replace dialogue replace page find what edit combo radio to set of O, T, U, N, E, Toon, I, N In tab, replace with edit comp N, R, R R, A, D, I, O Tab, replace with, replace with more button to tab, search tab, search down, tab, search down, search down, find next button to act space Tab, search da, tab, replace tab, find tab, replace tab, the set of tab, search down, search down, replace All button to act of space Microsoft Office Word Dialog Word has completed its search of the document and has made 38 replacements OK button to space, find and replace dialog, replace page, find what, edit combo, tune in to set the value, use the arrow keys or type the value, alt N Escape proposal for Radio Uden dot, Radio Uden Blank, top Radio Uden, Blank, radio to Radio Uden The internet community radio station that has come to light the lives of countless visually impaired Indians in its short stint of 3 Blank Uden is Hindi for taking community radio based in India So, you can see how to replace the word So, you can see how to replace the word It is very easy It is very easy Once you practice, you will get to know You will get to hear You may be able to hear But in practical It is very easy You can see that I opened a document I opened a document Radio Run proposal At present So, I opened it It was a big document I entered a control edge And I entered a radio I entered a radio I entered a radio Then we will replace Then we will replace You have to replace the word You will type So, I entered the tune in That is the tune in For 4 times When we tap Then we will find next button उस पर हमें Space bar करना है, Space bar करने के बाद हमें 6 बार 7 बार tap करना है, 6 बार नहीं, 6 बार जो हम करते हैं तो replace आएगा, जब 7 बार हम tap करेंगे तो replace all आएगा, क्योंकि हमारे paper में बहुत सारे same word है, तो हमें उन सब को change करना है, तो हमें replace all पे space bar करना होगा, जब मैंने replace all पे space word किया तो आपने देखा कि सारा कुछ replace हो गया था रेडियो की जगे पर tune in आ गया था मैंने दोबारा से tune in के हटा के रेडियो कर दिया था तो इस तरह से हम word को replace भी का सकते हैं पूरे complete document में से तो मुझे उमिद है कि ये चीज़ आपको समझायोगी गशल प्रेड रेडियो रज़ हो ग। तो और है था अप जब देड्योज़ एडियो का सकते हैं ın गलिच्ज़ प्रस भ्रसाने भी को चेहाईग नाप shaping आपको ऐस कि से वा siर गा हो ओस प्रस अधार कर आप प्रसे ä जैना हैं आंप अ गारियों ऑम्रे हैं आगे बढ़ते हैं और एक और कमान हम देखते हैं और अगा कि युल्ड बदे भम करुछ ग्रिडिलो कि युल्ड प्राइऑ्छ 25 युल्ड रदी काईग 1280 वैजे दुल्ड धड़ केले युल्ड है बदिष बाएद इस, तजोपघ आसे वे इसे, वेहर dog दें़ correct an इंस कि अजने हैंग युल्ड. Tab, font, style, edit combo, regular, to set the value, use the italic, bold, bold italic, bold, tab, size, edit combo, 11, to set the value, use the arrow key, 12, 14, 16, 1, 14 Tab, font, color, font, color, automatic button, to activate, press space bar, to activate, press space bar, space, font, color, font, color, accent, 2 button, to active, to activate, press space, menu, more colors, dot, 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 menu, to activate, press space, light green, RGB 1, yellow, RGB, orange, RGB 255, 1, red, RGB 255, 0, 0, tab, orange, RGB 255, Font, color, font, color, orange button, to active, tab, underline, style, combo, box, none, to change the selection, use words only, single, double, thick, dotted, dotted, dotted heavy, dash, dashed heavy, dashed long, dashed heavy, dashed, dotted heavy, dotted, tab, underline, color, underline, color, automatic button, to activate, press space, to activate, press space bar, menu, more colors, dot, menu, to activate, press space bar, B, light green, RGB 146, 208, 80, underline, color, underline, color, light green, button, tab, effects, strike through, checkbox, not checked, to check, press space bar, OK, effects, double, strike through, checkbox, not checked, effects, superscript, checkbox, not checked, check, press space, effects, subscript, checkbox, not checked, effects, shadow, checkbox, not checked, check, press space bar, space, checked, tab, effects, outline, checkbox, not checked, check, press space bar, although, space, checked, tab, effects, embossed checkbox, not checked, check, press space bar, space, checked, tab, effects, engraved checkbox, not checked, check, tab, effects, small caps, checkbox, not checked, check, press space, tab, effects, all caps, checkbox, not checked, space, checked, tab, effects, hidden checkbox, not checked, फ्तुर्डराथ कर् food स्क्रीट क् ihr और अब और अबन एकम्यास चぁ अच्बस, पर एकल मूल थैड काँ सरा अइपकтов स्वारीफ्ट है that जी तो आपने देखा कि सिफिक रेडियो उडान वर्ड मैंने सेलेक्ट करके वहाँ पर आपको कंट्रोल डी करके फर्न डैलोग बस उपन करके वहाँ पर सारे कुछ कमांड मैंने आपको करके दिखाए अप करेंगे तो आपको वहाँ पर सारे कमांड मिल जाएंगे बोल्ड इटैलिक जो भी आपको करना है तो कलर चेंज करना है तो अंडरलाईं डालना है तो सुपर स्क्रिप्स बगर है जो भी आपको करना है आप यहाँ से यשים लग इस कर सकते हैं Step 1, select the word in which you want to do formatting Step 2, press Ctrl plus D to open the font dialog box Step 3, on the first you will get the font style in edit You can change the style of the fonts By pressing down arrow key you can select the style like regular bold italic Step 4, press tab key you will go on font size where you can choose the font size through Down arrow key Step 5, press tab key to go on font color where you can choose the font color through Down arrow key Step 6, press tab key to go on underline style and choose the styles through down arrow key Step 7, press tab key and you will get different check boxes like strike, double strike, super Script, subscript, etc. where you can check them by pressing space bar if you want to apply Step 8, press tab key and go on ok button and press enter and your formatting will apply on your document Step 8, press tab key to go on your document Step 8, press tab key to go on your document Step 8, press tab key to go on your document Step 8, press tab key to go on your document Step 8, press tab key to go on your document Clicker Step 8, press tab key to go on your document Step 8, press tab key to go on your document Step 8, press tab key to go on your document Step 8, press tab key to go on your document Step 8, press tab key to go on your document Step 8, press tab key to go on your document अगर इसे हम बोल्ड करना चाहें तो बोल्ड भी कर सकते हैं अच्छा रहेगा तो बोल्ड करने के लिए प्लस बी और उसके बाद हमने उसमें हम डाउन एरो से देख रहे हैं मैं सारा कुछ डाउन एरो से आप लोगों को सुना रही हूं तो एक कंटेंट लिखा हुआ है इसके बाद हमने कंटेंट लिख दिया है आप लोग सुन रहे हैं जैसे की इसके बाद हमें अगर इस तरह से कंटेंट लिखने के बाद अगर हमें पेरग्राफ चेंज करना है तो हम दो या तीन वाद टाप प्रेस करेंगे और इस तरह से हम पेरग्राफ चेंज कर सकते हैं लेटर में हमेशा दो पेराग्राफ होते हैं, एक पेराग्राफ में content लिखा जाता है, तूसरे पेराग्राफ में request लिखी जाती है, जो हमें उनसे request करनी है, अगर वो request letter है तो उसमें हम paragraph change कर सकते हैं और जब यह कंप्लीट हो गया है तो हम यहां पर थेंक्यू यूर्स ट्यूली यूर्स सिंसेरली इस तरह का लिखने के बाद फिर डाउनरों करके फिर अपना नाम लिख सकते हैं तो यह हमारा एक लेटर था और इसमें हम अब फॉन्ट सिखते हैं फॉन्ट और अलाइनमेंट्स क्या होती है और किस तरह से होती है तो मैं सबसे पहले बताती हूं climate Lugo उいます के लिखारने से लेफ्ट अलाइमेंट होता है Ctrl प्लस R करने से Right Alignments होती है Ctrl प्लस E करने से Center Alignments होती है और Ctrl प्लस J करने से Justify होता है ये सारी हम Commands पहले Discuss कर चुके हैं और इसके साथ में अगर मैं आपको Font की बात कर रही हूं तो पता देती हूं Ctrl प्लस D जो की Font Dialog Box ओपन करने के लिए होता है और इसके साथ में Ctrl Shift P भी प्रेस कर सकते हैं तो इससे हम Font चेंज करने के लिए Font एक Dialog Box ओपन होगा जैसे कि अभी मैं आपको Apply करके बताती हूं और लेकिन आपको साथ में याद रखना है कि हमें Select करना होता है अगर हमें कुछ भी Alignments डाल ली हैं तो हमें उस Line को उस Word को उस Paragraph को Select करना होगा Select करने के लिए आपको Selection Command पता होनी चाहिए आपको याद होनी चाहिए हम यहाँ पे हम Sender Address को Select करके उसे Left Alignment डालेंगे तो कैसे डालेंगे तो पहले मैं उसे Select करके आपको बता रहे हूं Shift Down arrow करके तो आप लोगों ने सुना उसने Select करके उसने सुनाया हमें और यहाँ पे अब हम Ctrl प्लस L को प्रेस करेंगे Ctrl प्लस L Align Left बताया उसने तो मैंने Ctrl प्लस L प्रेस किया था अगर हमें right alignment करना है तो Ctrl प्लस R, Ctrl प्लस B करने से bold का font आ जाता है Ctrl प्लस I करने से italic का font आ जाता है तो यह different font होते हैं अभी हम alignments की बात कर रहे थे, font की बात कर रहे थे तो इसे चेक करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा वो है insert plus F तो इसने पूरा हमें font बता दिया इसने सब size बताया, इसने हमें alignments का बता दिया तो आप insert plus F चेक करने के लिए बहुत ही easy और असान है आपको इन चीज़ों का तो ध्यान रखना ही है same font होना चाहिए same alignments होने चाहिए और page का margin कैसा होना चाहिए उसकी width उसकी length कितनी होनी चाहिए page की by default उसकी length जो page का page जो भी page का setup margin होता है वो 1.1 inches होता है top, bottom, left and right तो वो हम page margin जब हम करना सीखेंगे तो हम उसे बाद में देख लेंगे तो यह हमारा एक letter का format था एक मंच जहां मिलती है मैध कोन जानकारिया सवाल हो और जवाब दूँद एक मंच जहां होते हैं हसी और ठहा के एक मंच जहां होती हैं चर्चाएं दूसरी वाली आपको नहीं समर्पित करूँ आप पहले सुन लीजिए उसके बाद कहिएगा आपको चाहिए समर्पण के नहीं चाहिए एक मंच जहां मिलेगा लोगती संगीत और इन सब के बीच एक ऐसा मंच जहां मिलता है सब कुछ लॉग आन कीजिए www.radioran.com और जोड़ जाए हमारे साथ यार ब्लाइंड होने का एक प्रॉबलम है मन करता है अच्छी अच्छी रेस्टरांस में जाऊं और नहीं नहीं डिश्ट्राइ करों पर मेन्यू ही नहीं पढ़ पाता हाँ और वेटर से पूरे मेन्यू तो नहीं पढ़वा सकते और हर आइटम की प्राइस पूचते हुए जानती हो यह प्रॉबलम लो विजन बालो और सीनियर सिटिजन्स को भी आती है रेस्टरांस में लाइटिंग भी तो बहुत कम होती है ना कभी कभी सोचती हूं कि घर सी खाना ओडर कर दू लिकिन आसपास के रेस्टरांस पता करना और उनकी मेन्यू जानना कितना मुश्क अड्रेस, फोन नंबर और मेन्यू आसानी से पढ़ सकते हैं बस Good Food Talks अप Android Play Store से डाउनलोड करें अपने कम्प्यूटर या आइफोन पर www.godfodtalks.in that is goodfoodtalks.in खोलें और enjoy करें अरे वाँ मज़ा आ गया देखो तो पास में कौन-कौन से रेस्टरांस हैं NVDA Screen Reader Software जिसके जरीए द्रिश्टि बाधित व्यक्ति आसानी से कम्प्यूटर का इस्तिमाल कर सकते हैं अब NVDA कुछ नई आवाजों में भी उपलब्ध हैं तो सुनिए इन आवाजों के ये नमूने नमस्कार मी अनन्या मराठीचा आवाज मी नमस्ते, नानु कन्नडदध द्वनी यल्पन नम्शकारा मी बांगला अबाज पाया नमस्कारा नेनू तेलुगु स्वरांगीत नू वनकम नान्तमिनरीन कुरल वानी नमस्ते, मैं हिंदी की आवाज नील हूँ हाई, आएम रिशी, वोईस अव इंडियन इंग्लिश जब ये इंडियन वोईसेज एक साथ स्क्रीन डीडर सौफ़्वियर में जुड़ती हैं तो बनता है इंडो-NVDA तो दोस्तो अब आप खुद को इंडो-NVDA के और करीब पाएंगे जब आप भारत की इन भाशाओं में अवाज सुन पाएंगे दुनिया की अनलिमिटेड वोईसेज को एक्सेस करने का इंडो-NVDA हजाना है तो फिर देर किस बाथ ही? सक्षम को फोन मिलाना है नोट करें सक्षम का हेलप लाइन नंबर 011-6465-0655 सक्षम का पता है 486-Double-Story-New-Rajindranagar-New-Derry-11-0060 रेडियो नार के यूटूब चैनल को सिस्क्राइब कीजिए और बेल पुटन को हिट कीजिए हमारे लेडिस्ट वीडियो से अपजेट वहने के लिए स्टे टून झाल झाल